जैस्राम भाईयो तो प्लाव के उपर मेसी फर्गुशन पिंचान सो स्मार्ट चल रहा है भाईयो ठीक है 2MB प्लाव है तो इसका परफोर्मेंस देखेंगे भाईयो देख सकते हैं वही पेटर्न ग्यों का खेत है ठीक इसमें से फिर रिपर चलवा के शुकला बनवा के और बाद में डायरेक्ट इसको किसान प्लाव करवा रहे हैं तो देख सकते हैं तो सारी जानकारी लेंग प्लाव में टेक्टर एक आगे वेट लगा रखा है 25-25-25 कि 6 प्लेटे हैं वाईयो कुछ वेट इसमें भी है ठीक है और four wheel drive है तो आगे अच्छा खासा वजन है ठीक है उसके बाद क्या है कि इसमें water blasting भी कर रखी है आगे के पईयों में ठीक है तीन साल से यह ट्रीक्टर चला रहे हो तो कैसे क्या परफोर्मेंस है इस ट्रीक्टर का कैसे चलता है बढ़िया चलता है दपता तो नहीं है पूरा four wheel में चलाते हो ना बले नरम आ जाए तो भी four wheel में चलता है अच्छा तो यूं बताओ में के एक गंटे में यह जो प्लव है ठीक है four wheel में कित्ते भीगे जमी निकाल देता है एक गंटे 20 मिनिट में एक भीगा नरम खेत हो तो भी नरम हो तो एक गंटे में थोड़ा कड़क आ जाए तो एक गंटा और 20 मिनिट है ना four wheel drive में कौन से गेर में चलेगा यह मतलब low four में low four में चलेगा है ना अच्छा दू साधे पांच लेटर लेता है प्लाव पर साधे पांच लेता है अच्छा अच्छा अगे के साधे नों के टायर है चोईस रीम के साथ और 16-28 इसके बेक टायर है ठीक है सुपर शेटल के साथ में आता है आठ प्लस आठ यानिक और इसमें सिर्फ और सिर्फ इसमें ठीक है किसमें मेसिफ अर्गूसन में आपको जो फ्रंट एक्सल दिखेगी विस्टेस कर फोर्विल की उसका जो मेकेनिजम है भाई हो वह साइड में दिया है ठीक है देख सकते इसमें कंपनी क्या मानती है कि जैसे के मान लिया जाए कि यह प्लव पर चल रहा ठीक है एक फिट के आसपस अगर इसकी घराई हो तो टेक्टर थोड़ा सा मतलब जो है ग्राउंड क्लेंस उसका कम हो जाता है या इस ताइप की मेड हो जहां पर उंची जगे हो तो कहीं पर जो टेक्टर रहते है उसका जो ग्राउंड क्लेरंस से कहीं न कहीं थोड़ा कम रहता है ठीक यह चीज माननी पड़ेगी तो परफोर्मेंस अपन देखेंगे ठीक है वेट देख सकते पर आगे का जो जित्ता भी वेट ब्लास्टिंग कर रहा पूरा फूल है टायर में भी लगी है ठीक गोपाल इंजिनिरिंग वर्क्स पिपल्यमंडी वह ही आपका जो हमारे दर बिल्गुल फेमस चलता है पिपल्यमंडी का प्लव गोपाल इंजिनिरिंग का ठीक है तो इसको अपन चलते हुए देखें इसका परफोर्मेंस हाँ चलने दो गजब का साउंड है भईयो बहुत तगड़ा स्पेशल ये ओर्डर से बनवाया है भईयो ठीक है इसको अठराइच इसकी जो प्लेटे हैं मतब तविया जिसको बोल सकते हैं पर उनकी चोड़ा ही रखिए भईयो ठीक है बढ़िया चल्राए भईयो बढ़ियो झाल झाल तो बढ़िया नार्मल गेह रही है तो नार्मल इसलिए लग रही है कि इसकी प्लेटे हैं वह बहुत ज्यादा चोड़ी देख रहा हूं अथा रही है चोलिए और प्लाव भी बहुत मजबूत बना हुआ है भाईयो सेंसिंग देखो भाईयो सेंसिंग का राजा मेसी फर्कुशन पिंचाने सुस्माट तो मेसी की जो सेंसिंग है भाईयो इसे ही मशुहूर नहीं है बहुत बढ़िया क्वालेटी है रही है भाईयो नही है बहुत गारा है भयो और लग भी बहुत अच्छा रहा है यानि कि यह राई बहुत अच्छी ले रहा है है ना सेटिक भी अच्छी कर रखी है कर देख सकते हैं कि यह रहा है यह रहा है यह रहा है कि यह रहा है कि अप्ष। कि अच्छी बहुत है वोग रहा है झाल झाल 2021 मोडल है और प्लाव का जो बजान है भाईयो शेक वेंडल बजान है शेक वेंडल का प्लाव है हाट की बोनी हाट की बोनी की अथेक driven जंसी, जब आबायास कर दो कर दे होो अाया कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो ठीक है भाईयो जैसी भी वीडियो लगे है लाइक शेर एम सस्क्राइब करें दोस्तों जैसरी रहाँ